इसलामिक देश UAE में बना भव्य हिंदू मंदिर अब हिंदू मंदिर भव्य बना है इसके चलते कट्रपंथियों को इससे प्रॉब्लम होना शुक्रूगे तरा तरा के कॉमेंट्स देखने को मिल रही है कट्रपंथी इसका विरूद कर रहे हैं आपको बदाना चाहेंगे कि आज प्रधान मंत्रे नरेंद्र मूदी इस भव्य मंदिर का उद्खाचन करने वाले हैं और कैसा होने वाला है इसका उद्खाचन क्यों ये मंदिर इतना शौनदार है और क्यों कट्रपंथी इसका विरूद कर रहे हैं चली बदाते हैं आपको इस वीडियो में जिसमें 13 एकड में मंदिर का हिस्सा बना है और बाकी 13 एकड में पारकिंग इरिया बनाय गया है भारत में U.E.A के राश्टूत अब्दूल नासिर अलशाही ने जहां मंदिर उदगाचन को U.E.A के लिए खास मोका बताया है वहीं कई कट्रफंथियों ने सोचल मीडिया प् सब्सक्राइब साथा है दुबाई में हिंदु मंदिर खोलने के लिए संयुक्त अरब अमिरात की निंदा की थी, हाला कि कुछ लिबरल मुसल्मानों ने इसे सैंचुता को बढ़ावा देना का कदम बढ़ाया है, हिंदु मंदिर के उद्गाटन के तुरंट बाद इसलाम की प्रमुख स्कॉलर्स ने UAE के निंदा करते हुए भारत में मुसल्मानों पर अत्याचार करने के लिए हिंदु को पुरुस्कृत करने का रोप लगाया है, मिसर के इसलामिक स्कॉलर मुहमद अलसागन का है कि जब भारत में मुसल्मानों को पताड़ित किया जा रहा है, मस्जिदों को तोड़ा जा रहा है, उस समय यूए हिंदु मंदिर का निर्मान कर रहा है, ऐसा लगता है कि एक अदम मुसल्मानों की भावनाओं को भड़गाने वाला है, आपको पताना चाहेंगे कि UAE में बने मंदिर के उद्घाचन के सिलस्रे में प्रथान मंदिर नरेंदर मोदी बीते कल और आज, यानि कि 13 और 14 जनवी को UAE में रहेंगी, पिछले आठ महीने में पीम मोदी का ये तीसरा UAE दोरा है, असदोरान पीम मोदी कत्र भी जाएंगे, मंगलवार को सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर जानकारी देते हुए, जिसे इन देशों के साथ भारत के दीपक्ष्य समंद और गहरे हुँगे, आपको इस वीडियो कैसे लगी हमें जरूर बताइएगा और आप इसे तरह के खबरों के लिए देखते रहें ये रिपोर्टर जी,